पॉनी पुली स्थानग शेत्र के काकिपार में नाली में नलका पानी भेने और बक्री बानने को लेकर हुए विवाद में पीता पुत्र को लाठी से पीटा गया पुलिस सुत्रों के अनुसार केवल वाग और रामराव किसन वाग एक दुस्रे के रिष्टेदार है और अगल बगल में रहते हैं जब केवल वाग ने अपने बकरियों को बांधा तो रामराव वाग ने इसका विरोध किया और बताया कि बकरी को स्थान पर नहीं बांधना चाहिए आपके नलका पानी भी नाले में आ रहा है केवल वाग और रामराव और राकेश रामलाल वाग उम्रा 28 वर्ष में बहस हो गई और उन्होंने केवल वाग को सिर पर लाठी और इड़ से हमला कर गायल कर दिया पिता को पिटता देख एक लोता पुत्र आकाश जगड़ा सुलजाने आया और उसे डंडे से कंधे पर मार कर गायल कर दिया गया और साथ ही जान से माने खिक धम की दी गई पौनी पुलिस थाने में शिकायत के आधार पर ममला दर्ज कर लिया है